कि अजुँ देखिए आज में मनाने प्वाण यह ह्म करने के सबची जो मतलब एकदम ऐसे बनेगा उसको मैंफ 5 अजयादा नहीं काती हूं तो इसको मैंने एसे बीच में से कार दिया और इसका जो बीच था उसको भी निकाल के बाहां दिया इसके बाद इसको में उबालने के लिए प्रेशर में दूंगी इसको प्रेशर में दे दिया ऐसे ही ऐसे ही काटके एक पानी मिलाऊंगी ज्यादा नहीं एक पानी इस अभी में हाई फ्लम में इसको उबालूंगी थोड़ा नमक डालके इतना सा नमक डालाए ज्यादा नहीं क क्योंकि हम उसके अंदर जो स्टफिंग देंगे ना मसाले के तो उसमें भी नमक जाएगा हाई फ्लेम में इसको मैं ने चड़ा दिया अभी एक सिट आने तक इसको में उबालूंगी आई है जीरा है और यह कुछ मिल्स है और यह फिर लशन है इतना साथ इसका मैं अभी के एक पेस्ट बनाऊंगी जो मैं स्टफिंग में दूंगी करेले के अंदर अब यह ने में स्टफिंग बनाने के लिए कड़ाई बेस्ट जाजिया गया स्टे और इसमें थोड़ा सास्टो का तेल डालूंगी अच्छा सी गरम हो चिका था इसलिए मैं थोड़ा से जीरा डाल दिया जीरा के बाद अब हम जो पेस्ट मैंने बनाई थी वह पेस्ट अब में इसमें डाल दूंगी इसको मैं ज्यादा नहीं पकाना है इसको ज्यादा पकाऊंगी तो पीजिए उसका टेप बिगट जाएगा मतलब खराब लगेगा इसको कुछ इस तरह से थाइप फ्रेम में गाड़ी होने तक इसको पकाना है अब यह देखिए इसमें मैंने नम्मक लाल मिर्स और हल्दी यह तिनों अभी इसमें मिला दूंगी करेला भी अच्छे तरह से पक गया है इतना ही पकाना है ज्यादा नहीं इसको में चान लूंगी इसको पानी से निकाल के थोड़ा थंडा होने तक रख दूंगे इसको बस इतना ही अभी मैं इसे भी बंद कर दूंगी और कुछ समय तक छोड़ दूंगे इसे ही थंडा होने के लिए स्टाफिंग तो चुना थे करेव देना ही तो असपर यह दिदुत में बनाए थी देखें है स्टाफिंग में ने बनाई थी यह Sट करे लेके अंदर अच्छे से स्टाफिंगो अब इसको में फ्राइब करूंगी आप में तवा चड़ा दिया इसको थोड़ा गरम होने के बाल फिर यह जो करेला है इसको में अभी इसमें फ्राइब करूंगे ठीक है थोड़ा सा तेल देखे कुछ इस तरह सब मैं इसको फ्राइब कर दूंगे यह अच्छे से हो गया है अब थोड़ा फक्चे उसके बाद में दूसरी बनाओंगी तो यह हो गया रेडी अब इसको आप चावल के साथ अच्छे से टेस्टी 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 खा सकते हैं तो अगर आपको मेरी रसीवे अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कर दीजिएगा सब्सक् प्लीज प्लीज टादा